Be fine.
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के एक न्यू वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। जैसे कि आप थंबनेल से जान गए होंगे कि आज हमारा का टॉपिक थोड़ा अलग ही होने वाला है। सिविल मौत क्या होती है? शायद ही ये टॉपिक अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। तो सिविल मौत क्या होती है? गुमशुदा से जुड़े विज्ञापन लगभग हर अखबार में आए दिन देखने को मिल जाते हैं। अनफॉर्चुनेटली कुछ मामले ऐसे भी होते हैं जिनमें गुमशुदा व्यक्ति कभी भी नहीं मिलता। अब ऐसे मामलों में जो परिवार वालों के लिए भी बेहद मुश्किल सिचुएशन पैदा हो जाती है, क्योंकि न जाने कितने ऐसे कानूनी काम हैं जो केवल एक व्यक्ति को मृत घोषित होने के बाद ही किया जा सकते हैं। जैसे कि प्रॉपर्टी में वारिसों का नाम चढ़वाना, सर्विस से जुड़ा पैसा लेना, लाइफ इंश्योरेंस का पैसा लेना, उसके लिए क्लेम करना, सॉरी। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताएँगे आज कि ऐसे मामले कोर्ट में किस तरह गुमशुदा व्यक्ति की मृत्यु की घोषणा कैसे करवाई जा सकती है। यानी कि सिविल मौत उसे कहते हैं कि कोर्ट के द्वारा <clears throat> किसी भी गुमशुदा व्यक्ति की जब डेथ हो जाती है, क्योंकि हमें तो पता नहीं है कि वो है कि नहीं है, बट उसको कैसे आप कोर्ट से डिक्लेयर करवा सकते हैं कि वो उसकी डेथ हो चुकी है। तो इसके पीछे कौन सा लॉ है, कानून है? तो मृत्यु का जो अनुमान है वो मृत्यु की धारणा को इंडियन एविडेंस एक्ट की सेक्शन 107 और 108 के तहत समझाया जाता है। ये जो प्रोविजन है एक ऐसा सिचुएशन बताता है कि जब कोई व्यक्ति कई सालों से गायब हो जाता है और ऐसी सिचुएशंस में के बाद कानून उसे मृत मानता है। इस एक्ट के सेक्शन 108 में यह बताया गया है कि जिस व्यक्ति के बारे में सात साल से कुछ सुना नहीं गया उसे मृत माना जा सकता है। इसे सिविल डेथ भी कहा जाता है और समाज में व्यक्ति के अस्तित्व का कोई प्रमाण नहीं होना चाहिए। यह साबित होना जरूरी है कि उस व्यक्ति के बारे में सात साल से उन्होंने कुछ नहीं सुना, जिन्होंने उसके बारे में यदि वह जीवित होता तो आमतौर पर सुना होता। ये जो प्रोविजन दिया गया है under the Indian evidence act में सिविल डेथ या सिविल मौत के बारे में बताता है। अब हम नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं कि क्या मृत्यु के अनुमान को सीधा प्रयोग किया जा सकता है। अब सवाल ये उठेगा कि भाई सात साल के बाद क्या मृत्यु के इस अनुमान को सीधा प्रयोग करते हुए गुमशुदा व्यक्ति को रिकॉर्ड में मृत घोषित किया जा सकता है ताकि आगे के कानूनी काम किए जा सकें? ऐसा नहीं किया जा सकता बेसिकली, क्योंकि मृत्यु के अनुमान को तभी इस्तेमाल किया जा सकता है जब कोर्ट में इस अनुमान के उठने पर यह साबित हो जाता है कि व्यक्ति का सात साल से कोई अता पता नहीं है।
सुप्रीम कोर्ट अपने कई फैसलों में ये बिल्कुल साफ कर चुका है कि इस प्रोविजन के बारे में, यानी कि इस प्रोविजन के तहत जो भी मृत्यु के अनुमान को व्यक्ति के किसी भी प्रकार के मृत्यु रिकॉर्ड को उत्पन्न करने के लिए उपयोग नहीं किया जा सकता। यानी कि आप उसके बेस पे डेथ सर्टिफिकेट नहीं ले सकते उसके, क्योंकि वो गुमशुदा की कैटेगरी में ही माना जाएगा। अब मृत्यु की घोषणा कैसे करवाएं, तो ऐसे केस में क्या होता है कि ऐसे सिचुएशन क्रिएट होने पर अपने एडवोकेट से सही सलाह लेते हुए सिविल कोर्ट में मृत्यु की घोषणा के लिए डिक्लेरेशन सूट फाइल करें। और अगर इस प्रोविजन के तहत जरूरी बातें और आप साबित करने में सफल हो जाते हैं तो सिविल कोर्ट के द्वारा गुमशुदा व्यक्ति की सिविल डेथ घोषित कर दी जाती है। कोर्ट के इस ऑर्डर को लेकर किसी भी कंसर्न डिपार्टमेंट में जो उस व्यक्ति के रिकॉर्ड को अपडेट कराया जा सकता है और उसकी डेथ से जुड़े बाकी कानूनी काम भी पूरे किए जा सकते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा आज का कंसेप्ट इन शॉर्ट कि सिविल डेथ, सिविल मौत किसे कहते हैं, जिसमें कि इंडियन एविडेंस एक्ट के Section 107, 108 का जिक्र किया गया था। अब इस पे हमारा पर्सनल एडवाइस आपसे गोल्डन पॉइंट ये रहेंगे कि हमारे देश में किसी भी व्यक्ति के दो नाम होना बिल्कुल आम बात है, क्योंकि आप हैं, मैं हूं, कोई भी तीसरा बंदी है, सबके देखो दो दो नाम होते हैं। तो अक्सर एक नाम पर घर का नाम होता है और दूसरा नाम पक्का होता है। अब इस वजह से भी कई बार देखने को मिलता है कि एक व्यक्ति के कुछ डॉक्यूमेंट्स के घर के नाम से बन जाते हैं और कुछ डॉक्यूमेंट्स पक्के नाम से। तो ऐसे सिचुएशंस पर खासकर क्लेम लेने के मामले में बहुत समस्या आती है, क्योंकि डॉक्यूमेंट्स में अलग-अलग नाम होने की वजह से क्लेम को रोक दिया जाता है। लेकिन ध्यान दें कि ऐसे मामले में भी आप सिविल कोर्ट में डिक्लेरेशन सूट फाइल कर सकते हैं और कोर्ट से ये डिक्लेयर करवा सकते हैं कि दोनों नाम एक ही व्यक्ति के हैं। तो दोस्तों ये था आज का एक शॉर्ट वीडियो, सोचा आपसे शेयर किया जाए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पे रिगार्डिंग कि सिविल डेथ, सिविल मौत कैसे कहते हैं। तो इसी तरह के वीडियोस को फ्यूचर में पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। मिलते हैं जल्दी दोस्तों आपको एक न्यू टॉपिक के साथ।